नमस्कार, OpIndia, I am Buddha. जहाँ भी हैं आप, या फिर यहाँ क्लिप कहीं चोरी करके अपलोड की गई है तो वहाँ भी हैं, तो आपको नमस्कार और वेलकम। आज हम बात करने वाले हैं विवेक अग्निहोत्री से, जिनकी द वैक्सीन वार आ रही है। विवेक अग्निहोत्री का मैं और कोई बहुत लंबा चौड़ा इंट्रोडक्शन नहीं देने वाला हूँ। इंटरनेट पे या Movies में आपको इंटरेस्ट है तो आपको पता हो पता ही होगा वो कौन है। और मूवी आ रही है द वैक्सीन वार, उसके बारे में भी आपको पता होगा, शायद नहीं पता होगा तब जब आप मेन स्ट्रीम मीडिया के सिर्फ जो मूवी वाला कॉलम होता है सिर्फ उसी को देख के आपकी नॉलेज बढ़ती है। तो विवेक वहीं से शुरू करते हैं। सुना है आपकी Movies को ये लोग रिव्यू करने से कहते, वो तो खैर पहले से ही आपकी Movies को रिव्यू, मूवी रिलीज़ भी नहीं होती थी और निगेटिव रिव्यू एक तो पब्लिश हो जाता था, लेकिन शायद इस बार वो हालत भी नहीं है, बिल्कुल एम्बार्गो ही लगा रखा है, ऐसा कुछ है सुनने में आया, एक दो उड़ती फिरती खबर आई।
या हाँ, इस बार ऐसा लगता है कि नेगेटिव वेगेटिव तो नहीं होगा, इसलिए नहीं होगा क्योंकि कुछ होगा ही नहीं। <laughs> तो नहीं, अभी क्या है ये देखो, एक नई स्ट्रेटजी क्या है, बॉलीवुड की हालत बहुत बुरा बुरी थी, फिल्म चल नहीं रही थी।
हम्म। हम्म।
तो क्या होता है कई बार शहंशाह को अपनी सल्तनत बचाने के लिए ना ढोल धमाके करने पड़ते हैं।
हम्म।
एक दुष्यंत कुमार का एक शेर है कि इश्ताहार इतने चिपका चिपके हैं कि दीवार में कोई दरार नज़र नहीं आती।
हम्म।
एग्जैक्टली मैं नहीं बता, याद नहीं आ रहा है, पर उसका मतलब ये है कि दीवार में दरारें जब बहुत पड़ जाती हैं तो खूब इश्तहार चिपका दो।
हम्म। हम्म। जी।
उन्होंने वो लिखा था इंदिरा गांधी के कॉन्टेक्स्ट में, एक्चुअली इमरजेंसी में लिखा था उन्होंने ये, क्योंकि तब बीस सूत्री प्रोग्राम।
ओके। हम्म।
तो ढहती हुई जो सल्तनत होती है उस पर इश्तहारों की ज़रूरत होती है।
हम्म। सल्तनत या जवानी,
<laughs> जो भी आप समझ लीजिए, बादशाहत बोल लीजिए उसको। तो तो अभी एक नया इन लोगों ने एक, एक स्कैम चालू किया है।
ओके।
वो ये है कि जो जानते हैं कि ऑडियंस को कुछ नहीं पता क्या बॉक्स ऑफिस फिगर्स, नेट क्या होता है, ग्रॉस क्या होता है, कितना मिलता है, नहीं मिलता है, और जो उसे छापने वाले लोग हैं वो पैसे के लिए जो बोलो वो छापते हैं, उन तो देखते भी नहीं।
हम्म।
आप भेजो कॉपी पेस्ट कॉपी पेस्ट ऐसे करते हैं। तो आप पैसे दे के कि भाई अच्छा मैं तुम्हें पाँच लाख रुपए पंद्रह दिन के दूंगा और जो भी वो आप छापते जाओ, और कोई बहुत बड़ी बात नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
यानी तुमने देखा होगा।
हम्म। इसके लिए वैसे विवेक ने हमें कोई पैसा नहीं दिया है, कभी मन करे तो OpIndia एट कोटक पे आप भेज देना।
हाँ ठीक है। <laughs> क्या है तुम्हारा अगर राहुल एट यूपीआई, अच्छा अच्छा, नहीं नहीं बिल्कुल OpIndia के लिए तो जान हाजिर है, उसमें कुछ नहीं।
<laughs> नहीं नहीं, वो तो पर्सनल है। <laughs> बिल्कुल।
तो हम तो फाउंडर सपोर्टर हैं उसके। पर तुमने देखा होगा कि कई बार आ, आ, कि जो लोग बॉयकॉट बॉलीवुड कैंपेन चला रहे हैं या किसी स्टार के अगेंस्ट कैंपेन चला रहे हैं, वो कई बार उस फिल्म को प्रमोट भी करते हुए देखे जाते हैं।
हम्म। राइट।
अगले हफ्ते वो राइट विंग लेफ्ट विंग कुछ।
हम्म। अरे एक एक बार तो ऐसा हुआ कि एक नेगेटिव चीज़ मैंने देखी, उसको मैंने कोट ट्वीट कर दिया। एक मूवी के बारे में नेगेटिव चीज़ थी जो कि मैं अग्री करता था उस ऑब्जर्वेशन से, उसको मैं कोट ट्वीट कर दिया।
हाँ हाँ
जिसको मैंने कोट ट्वीट किया था उसका झट से उस उसने ये ऑनेस्टी दिखाई, उसने कहा कि भाई ये तो मैंने पैसे लेके किया था।
हाँ,
तो पैसे लेके नेगेटिव चीज़ भी लोग ट्वीट कर रहे हैं।
दोनों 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 चीज़ें होती हैं।
हम्म।
और अगर आपने कोई नेगेटिव गलती, अरे आपने ओरिजिनली लिख दिया, मैंने कहा भाई राहुल जो है वो लाल शर्ट पहने, मुझे ये आदमी पसंद नहीं, तो आप मुझे 2000 से लेकर 20,000 रुपये दीजिए तो मैं उस ट्वीट को डिलीट भी कर दूंगा तुरंत।
हाँ। हम्म, हम्म, अच्छा।
तो इन्होंने अभी क्या स्कैम किया कि सारे नेगेटिव जो उनके कमेंट्स होते हैं उसको डिलीट करवाया, अपना पॉजिटिव सब करवाया।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म।
वहाँ तक मैं समझ सकता था, लेकिन अभी एक नया सिस्टम जो चालू किया है वो है कि आ, आपको दस हज़ार रुपये अगर देते हैं अपना अपने बारे में अच्छा लिखवाने के लिए, तो अब आपको पंद्रह हज़ार रुपये देंगे, आप किसी और फिल्म का नाम नहीं ले सकते अपने मुंह से।
हम्म। हम्म। अच्छा।
तो मतलब उसको उसको तो आपने स्पेस से ही हटा दिया, उसको आपने वॉइस ही उसकी मार डाली।
हम्म, हम्म।
तो अब जब सिर्फ आप ही का ढोल बजेगा चारों तरफ, तो दूसरे भी राज्य हैं या उनमें भी कोई छोटे कबीले हैं और उनका कोई वो है, आपको खबर नहीं मिलेगी।
हम्म, हम्म। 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 हम्म।
तो उसमें हम भी फंस गए हैं।
अच्छा।
दूसरी तरफ क्या है, ये लोग ब्लैकमेल और आर्म ट्विस्ट करते हैं कि भाई पैसे दीजिए तब लिखेंगे आपके बारे में, तो लिखेंगे नहीं।
हम्म,
कल हमारा म्यूज़िक लॉन्च हुआ है, नासदीय सूक्त हुआ है, सारा दुनिया जानती है।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म।
मैं आपको कुछ चीज़ पढ़ के भी सुनाऊंगा।
हम्म।
यानी वो लोग जिनको सब ये सोचते हैं कि हम उनके दुश्मन हैं, वो लोग भी मेरे को व्हाट्सएप करके तारीफ़ कर रहे हैं जो हमने न्यूयॉर्क में टाइम स्क्वायर में किया।
हम्म।
कल हमारा म्यूज़िक लॉन्च हुआ है, कहीं कोई जिक्र नहीं, कोई खबर नहीं, एक आदमी नहीं लिखेगा, है ना।
हम्म, हम्म। हम्म, बिल्कुल। हम्म, हम्म।
और तो उसमें हम फंस गए, इसलिए लोगों को नहीं पता है क्या हो रहा है।
हम्म।
लेकिन इसलिए हम ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं। पचास दिन से मैं और पल्लवी लगातार रोज़ एक नए शहर में भाग भाग के भाग भाग के एंड प्लेटफॉर्म्स ढूंढ रहे हैं जहाँ कुछ लोगों को पता चले, क्योंकि राहुल ये वाकई में एक बहुत इंपॉर्टेंट फिल्म है।
बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म। हम्म। बिल्कुल।
ये मैं इसलिए नहीं कि फिल्म है, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फिल्म है।
हम्म।
बताऊंगा तुमको बाद में क्यों।
<clears throat> तो वो फिल्म पे, अ, फिल्म की ही बात कर रहे हैं, लेकिन आपने पहले ताशकंद फाइल्स बनाई, कश्मीर फाइल्स बनाई, और अगला जो, अ, न्यूज़ में था या मर्मरिंग्स थी कि आप दिल्ली फाइल्स बना रहे हैं, जो बन भी रही है आई थिंक। ये बीच में वैक्सीन वार कैसे आ गई? ये आपने मतलब वो the, the, the Delhi files को अभी थोड़ा किनारे करके इसको बनाया या कैसे, कैसे हुआ ये? फाइल्स क्यों नहीं है ये, या द बीजिंग फाइल्स क्यों नहीं है इसका नाम?
हाँ, इस, नहीं इसलिए देखो, हमने कभी सोचा नहीं था कि कश्मीर फाइल्स इतनी ज़्यादा बड़ी हिट हो जाएगी।
हाँ, हाँ।
तो हमने उसके पहले इस पर रिसर्च कर रहे थे, पर एक लूज रिसर्च होता है कि हम इस पर हम दो तीन सब्जेक्ट्स पे काम कर रहे थे।
हम्म। हम्म।
एक म्यूटिनी पे कर रहे थे जो नाइन वो नेवी नेवल नहीं नहीं नेवल म्यूटिनी जो नाइनटीन फोर्टी फोर्टी फाइव की, उस पर हम लोग एक काम कर रहे थे, तो किया भी है काफ़ी कि भाई जो नेवी की म्यूटनी बम्बई में हुई थी उसके ऊपर हम काम कर रहे थे।
1850। अच्छा, नेवल म्यूटिनी। हाँ। हम्म, हम्म। राइट, राइट। हम्म।
एक हमारा मोपला के ऊपर रिसर्च चल रहा था और एक हमारे दिल्ली फाइल्स का डायरेक्ट एक्शन डे का, ये तीन चार रिसर्च चल रहे थे।
ओह, ग्रेट। हम्म। राइट।
उसी में जब ये कश्मीर फाइल्स की शूटिंग रुक गई बिकॉज लॉकडाउन हो गया, तो दिन रात हमारा यही चलता था कि अरे जिंदा रहेंगे मर जाएंगे, जिंदा रहेंगे मर जाएंगे।
हम्म, हम्म।
फिर वो वैक्सीन को लेके काफ़ी लड़ाई हुई, इंडियन वैक्सीन फॉरेन वैक्सीन।
राइट।
तो उसमें मैंने दो लड़कों को लगा दिया था कि यार इससे जो भी रोज़ आता रहता है करते रहो, देखते हैं क्या इवॉल्व होता है।
ओके।
तो जब कश्मीर फाइल्स सडनली इतनी बड़ी हिट हो गई तो हम, मैं उस प्रेशर में कोई फिल्म नहीं बनाना चाह रहा था। और मुझे पता था दिल्ली फाइल्स आएगी तो वो बॉलीवुड वाली स्टाइल है कि भाई कश्मीर फाइल हिट हो गई तो अब चलो दूसरी उसी में ला दिया तो हाउसफुल 2 3 4 इस तरह से जैसा है कि अच्छा भाई एक चीज़ चल गई है तो अब उसी को घिसी पिटी चीज़ को बार बार करो।
हम्म। हम्म। राइट। <laughs>
तो we said, हम और पल्लवी ने बोला कि let's make a smaller film and let's make a ऐसा सब्जेक्ट बनाते हैं जो कोई सोच ही नहीं सकता।
okay.
तो हम इसमें आए और जब हम इसका रिसर्च कर रहे थे तो जो सबसे बड़ी चीज़ जिसने हमें अट्रैक्ट किया वो ये था कि मैं सारे साइंटिस्ट लोगों के इंटरव्यू कर रहा था।
ओके। हम्म।
डॉक्टर बलराम भार्गव की किताब है Going Viral, उसके ऊपर ये मूलतः बेस्ड है।
हम्म। ओके। हम्म।
डॉक्टर भार्गव के पास जब हम गए, हमने कहा भाई इसके राइट्स दे दीजिए तो हमें इन्फॉर्मेशन ऑथेंटिक मिल जाएगी, हम बाहर वालों से क्यों लें इन्फॉर्मेशन, बाकी सब पॉलिटिकल कमेंट्री भी हो सकती है, आपकी तो टेक्निकल बुक है।
हम्म।
तो हमने कहा कितने पैसे लेंगे, उन्होंने कहा देखिए ऐसा है, देश के लिए काम किया है तो 1 रुपया लेंगे। मैंने कहा क्यों? कहते हैं आपको विवेक जी एक बात बताता हूँ, इस पे कोई यकीन नहीं करेगा और विश्व के, इंडिया के बाहर तो कोई भी नहीं करेगा यकीन। मैंने क्या?
हम्म।
कहते हैं भारत विश्व के इतिहास में एकमात्र ऐसी कंट्री बन गई है जिसने vaccine बनाई और उसको पेटेंट भी नहीं किया।
हम्म।
तो मैंने कहा, मुझे लगा कि जनरली इंडियन लोग इग्नोरेंट होते हैं कि हाँ, vaccine का फॉर्म तो आईसीएमआर ने बनाया ना, तो आईसीएमआर है उसमें मेन।
ये कोवैक्सिन के बारे में है। हम्म। राइट। हम्म।
कहना हमने इसलिए नहीं किया क्योंकि वो इंस्ट्रक्शन लीडरशिप के ये थे कि जो जनहित के लिए जो काम किया गया है, आप फिल्म देखेंगे तो आज आपको पता चलेगा, जनहित के लिए जो काम किया गया है उस पैसे पे जनता का ही हक है।
हम्म। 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 ओके। हम्म।
तो मुझे लगा यार ये वाकई में एक फिलॉसफी कहीं अंडर चलती है, मतलब लोग इस बारे में बातचीत करते हैं, ऐसा नहीं कि ये पॉलिटिकल स्लोगन है।
हम्म। हम्म।
Then We got interested.
right.
तो हमने कहा यार अगर ये सबका 1 रुपए में उनने पूरी बुक के राइट्स दे दिए, सरकार ने पेटेंट नहीं किया, तो हम लोग भी चलो इस काम को एक अलग नज़र से देखते हैं।
हम्म। हम्म।
फिर करते करते हमको ये समझ में आया, तो हमने आईआईएम के साथ, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट के साथ कोलैबोरेट किया, उसका लोगो भी आप फिल्म में देखेंगे।
ओके। हम्म।
तो हमने कहा कि आप ये अवेयरनेस के ऊपर हमने किया कि भाई लोगों को पता भी है इस विषय में कि नहीं।
हम्म। हम्म।
एक तो मैक्सिमम एग्जैक्ट फिगर मेरे पास है, 80-90% लोगों को ये लगता था कि भारत बायोटेक और सीरम ने बनाई है।
राइट। हम्म।
आपको भी ये लगता होगा कुछ वक्त पहले तक, क्योंकि मीडिया वही बताता था।
हम्म। राइट। हम्म।
पर जो सत्य है वो ये है कि ब-, 20-22 मार्च को लॉकडाउन लगा है, पर फरवरी फर्स्ट वीक में ही काम चालू हो गया था vaccine का।
अच्छा। हम्म।
हाँ, ये आईसीएमआर और NIV, national institute of Virology.
हम्म। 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 हम्म।
फिर हमें पता चला नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ विरोलॉजी जो पूना में है, डब्ल्यू एच ओ अप्रूव्ड सिर्फ 6, आ, bioscience lab 4, B S L 4, highest category, सिर्फ 6 वर्ल्ड में, उनमें एक पूना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
पूना का बना था 2011 में और वुहान का बना 2017 में, जहां से लैब लीक हुआ।
हम्म। राइट। हम्म।
वुहान के बारे में सबको पता है, पूना के बारे में किसी को नहीं पता।
हम्म।
फिर दूसरा जो फैक्ट निकल के आया वो ये कि जिस वायरस के कारण 22 मार्च को सबको लग रहा था अब मर जाएंगे, और जनवरी 7 को जब सबको लगने लगा अब शायद नहीं मरेंगे क्योंकि vaccine आ गई, तो मारने वाला वायरस और बचाने वाली vaccine किस साइंस के अंतर्गत आती है ये कर-, लगभग 90% लोगों को भारत में नहीं पता।
हम्म। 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 हम्म।
ओके।
ये साइंस है क्या कि
हम्म। तो movie जैसा आपने ये टैग भी है कि India's first bioscience film, तो movie उन सब चीज़ों पे ज़्यादा केंद्रित करती है रादर दैन कि लॉकडाउन या फिर सेकेंड वेव में जो उस हाँ।
bioscience लॉकडाउन से इसका को, हमारा कोविड से कोई लेना देना नहीं।
ओके।
इस फ़िल्म में ये victory फ़िल्म है, आप ये समझ लीजिए कि उन्नीस सौ तिरासी में सबने कहा भारत तो हार जाएगा और इसको तो हराना भी चाहिए, और बैटिंग वाले लोग भी उसको हराने में लग गए, आपकी टीम के मेंबर भी हराने में लग गए, क्रिकेट जर्नलिस्ट भी हराने में लग गए, पर कहीं ये कपिल देव और दो तीन लोग थे उन्होंने ऐसा मारा कि भारत जीत गया।
हम्म। हम्म। राइट। हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
ये victory फ़िल्म है।
राइट। हम्म।
तो it's a it's a war between foreign lobbies, how they employed Indian agencies to sabotage Indian interest, and how these scientists quietly working inside the lab defeated them.
hmm. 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 hmm.
ये फ़िल्म का मोटा मोटा है।
ओके। हम्म।
लेकिन इसमें जो चीज़ निकल के आ गई कि ये मैक्सिमम काम औरतों ने किया है, और उस तरह की औरतों ने किया जो आपको बाजार में मिल जाए तो मॉडर्न फेमिनिज्म वाले लोग कहते हैं तो एम्पावर्ड ही नहीं है, उनकी शक्ल देख के डिसाइड कर लेते हैं।
हम्म। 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 ओके।
और गलती से वो ये बोल दें कि भाई हम तो बर्तन भी धोते हैं घर में, हम तो बच्चों का होमवर्क करते हैं, पति की भी सेवा करते हैं, सास ससुर के भी पाँव दबा देते हैं, तो कहते हैं अब तो तुम बिल्कुल एम्पावर्ड नहीं हो, तुम तो, है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो वेस्टर्न फेमिनिज्म, तो वी थॉट it's a,
हाँ। तो ये अ, मतलब थोड़ा बहुत जो इसरो के जो पिक्चर्स आते हैं जिसमें कई सारे महिलाएँ दिखती हैं कि वो कोर टीम का हिस्सा हैं और वो सेलिब्रेट कर रही हैं, और बिल्कुल जैसा आपने कहा उसे साड़ियों में ऐसा कोई मॉडर्न फेमिनिस्ट आउटलुक है, हाँ।
जो अपने खुद घर से पराठे और आलू की सब्जी बना के लाती हैं।
<laughs> तो आप कह रहे हो वैसी ही अ, हालत लगभग ये अ, vaccine बनाने में भी है, जैसे इसरो में महिलाओं का काफ़ी दिखता है साइंस में, जो कि अजीब से लोगों को लगेगा कि ये मेल डोमिनेटेड एरिया है।
जी वही, और पूरे भारत में यही है। आप देखिए साइंस में पूरा भारत, नहीं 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 नहीं, ये बहुत बड़ी गलतफहमी है।
हाँ। हाँ।
तो जब मैं इंटरव्यू कर रहा था, पर आप देखो ये जो महिलाएँ हैं इसरो की हैं या ये, ये हमारी आईसीएमआर की हैं, आप जो ये वी द women या शी क्लब्स और द फेमिनिस्ट क्लब्स और विमेन, कभी आपने उनको देखा है बुलाते हुए किसी को?
हम्म। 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 राइट। उसमें नहीं दिखती ना।
कोई नहीं बुलाता। उसमें कौन लोग आते हैं?
हम्म। जेंडर आइडेंटिटी और ये सब वाले।
हाँ, वो सब आते हैं जो ही शी लिखते हैं अपने नाम में, हर दैम हर हर महादेव वाले लोग आते हैं।
हम्म।
तो आ, जब मैं हम इंटरव्यू कर रहे थे सारे लोगों के, तो एक दिन सडनली मैंने अपने असिस्टेंट को बोला, मैंने कहा हैंग ऑन यार, हम जितने इतने दिन से इंटरव्यू कर रहे हैं कि सारी औरतें क्यों हैं, आदमी नहीं है क्या?
हम्म। हम्म। हम्म।
And that's when the director of NIV doctor Pragya Yadav told me कि विवेक जी, ये जिस तरह का काम है ये सिर्फ औरतें ही कर सकती हैं।
हम्म।
उन लैब्स के अंदर सन्नाटे में, ऑक्सीजन में, बिना किसी मिले और साथ में मल्टीटास्किंग, ये वो फलाना, लोगों को इंस्पायर करना, मोटिवेट हम ही कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
और विच इज़ ट्रू.
हम्म।
ये जो जिस तरह का काम मैं देख रहा हूँ, और इसीलिए मेरे घर के सामने फिशरीज रिसर्च इंस्टीट्यूट है, वहाँ भी देखिए सारी आपको महिलाएँ मिलेंगी।
हम्म। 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 हम्म।
तो इंडियन साइंस मुझे लगा अगर आज एक ताकत की तरह उभर रही तो उसके पीछे औरतों का बहुत बड़ा योगदान है।
हम्म।
और डॉक्टर भार्गव ने भी अपनी किताब में लिखा है कि ये N I V I C M R ये जो बना है उसमें सत्तर अस्सी प्रतिशत सिर्फ महिलाएं हैं। तो we thought it's a good opportunity to celebrate Indic feminism.
hmm right. तब तो आप इसको ऐसे भी मार्केट कर सकते थे, India first truly feminist film.
<laughs> वो तुम तुम्हारे जैसा दिमाग होता मेरे पास तो मैं करता।
क्योंकि बायोसाइंस से कई बार ऐसा भी ना लगे लोगों को कि कुछ ऐसे कॉम, जैसे हालांकि ओपेनहाइमर मैंने देखी नहीं है, लेकिन कहते हैं लोग कि उसमें इतने सारे कई सारे फिजिक्स के कॉम्प्लेक्स आइडियाज़ वगैरह हैं कि कई बार तो लगता है लोगों को कि भाई ये वापस में नाइन टेंथ एलेवेंथ की क्लास में तो नहीं बैठ गया, तो कुछ उस तरीके का कॉम्प्लेक्स तो I hope ऐसा तो हाँ।
नहीं नहीं वैसा नहीं है। मैंने ब- ब- बहुत डिफिकल्ट फिल्म थी, साइंस को बहुत सिंपल करके इमोशनली बताना बहुत कठिन था।
हम्म हम्म
लेकिन आ, मैं मैं इस बात से सहमत नहीं हूँ कि लोग नहीं समझते हैं। ये बॉलीवुड की थिंकिंग है कि ऑडियंस को कुछ पता नहीं तो डम डाउन कर दो, इतना डम डाउन कर दो कि ऑडियंस तो मूर्ख है।
हम्म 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 राइट राइट हम्म हम्म
लेकिन हम वैसी फिल्में नहीं बनाते हैं कि जनता घर के सामने खड़ी हो और मैं स्टूल पर चढ़ के हाथ हिलाऊं, तो हम वो डम डाउनिंग के अगेंस्ट ही काम कर रहे हैं।
हम्म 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 हम्म
हमारा तो डिसरप्शन वही है। कौन बनाएगा ताशकंद फाइल्स, वरना इतनी कॉम्प्लेक्स पॉलिटिक्स, फिर कश्मीर फाइल्स कॉम्प्लेक्स पॉलिटिक्स। ये मेरा ऐसा विश्वास था कि लोग इसको समझें, समझेंगे, समझने की कोशिश करेंगे।
हम्म
और हमने करीब पंद्रह बीस, बीस एक स्क्रीनिंग्स की हैं पूरे वर्ल्ड में, हर तरह के तबके के लिए, जिसको लोग डम्ब ऑडियंस मानते हैं, उन तिलक लगाने वाले अभी आए थे सब वहाँ चेन्नई में।
हम्म हम्म
बच्चा बच्चा समझता है सबको। आप भी देखिएगा और फिर आप बताना, आपको दो मिनट में समझ में आ जाएगा क्या चल रहा है।
हम्म हम्म
ठीक है, दो चार जार्गन के वर्ड्स नहीं समझ में आए तो कोई ऐसी आफत नहीं है।
हम्म
आपको ये तो लगेगा कि यार समझ में नहीं आया लेकिन कुछ अच्छा ही बोल रहे हैं <laughs> ये तो लगेगा, गूगल कर लेंगे।
<laughs> या जाके गूगल कर लेंगे, अपनी ज्ञानवर्धन ही होगा उसका।
तो रॉकेटरी कैसे चली, इतनी बड़ी हिट हो गई, कितनी टेक्निकल फिल्म थी वो, तो साइंस ही साइंस थी उसमें।
बिल्कुल हाँ बिल्कुल। हम्म। तो अ, कोई फिल्म नॉन पॉलिटिकल तो होती नहीं। एक आपने I think recent interview में भी, और आर्ट और पॉलिटिक्स को मिक्स कर, मतलब नहीं मिक्स रखना बड़ा ही मुश्किल है। तो इसमें आप कहोगे, आप मतलब एडमिट करोगे कि हाँ ये पॉलिटिकल फिल्म भी है, या फिर आपको लगता है नहीं, अ, जिस तरीके से लोग पॉलिटिक्स समझते हैं उ-, उस हिसाब से पॉलिटिकल फिल्म नहीं है, इसकी एक अलग अच्छा है।
नहीं, उसी हिसाब से पॉलिटिकल है जिस हिसाब से लोग समझते हैं, है ना।
<laughs> हाँ, क्योंकि कम से कम जब वहाँ की बात आती है, अभी एक जो टीजर आया है, जो एक जर्नलिस्ट हैं, जो टूल किट डेली वायर की रोहिणी समथिंग <laughs> रोहिणी सिंह धुलिया, तो और जो टूल किट शब्द तो खैर आजकल इतना पॉलिटिकल हो चुका है कि वहाँ, और उस, उसको वो जब टीजर आया उसके बाद से, इनफैक्ट उसके पहले से ही रिएक्शन थे कि लोगों को लग रहा था कि चूंकि भारत बायोटेक ने एक मीडिया संस्थान द वायर को सू भी किया था, तो वो वाली कहानी स-, स-, हाँ बिल्कुल हाँ, हाँ
रायमा सेन ने जो किया है, रोहिणी सिंह धूलिया उसका नाम, रोहिणी सिंह धूलिया, सिर्फ सू नहीं किया था, कोर्ट ने ऑर्डर दिया था उनको कि अपने चौदह आर्टिकल्स आप निकालिए, और आज के बाद कोर्ट अनकोर्ट ने ये बोला कि आज के बाद you are not allowed to write any word about Indian vaccines.
हम्म।
उनको आज अच्छा, अब ये देखिए कि लोगों को पता क्यों नहीं है।
हम्म।
मेरा एक छोटा सा मामूली सा इतना वाहियात एक कॉन्टेम्प्ट ऑफ कोर्ट चल रहा था, जिसके लिए मैंने कौन चार साल लड़ा, उसके अंदर इस पचड़े से हटो।
हम्म। हम्म।
तो मैं एक दिन कोर्ट गया और जज ने मुझसे बोला कि अच्छा आप बोल दो कि भाई आ, तो मैं वो नेशनल न्यूज़ बन सकती है जिसके ऊपर सारी इतनी बड़ी चीज़, अगर समझिए ये उल्टा होता, ये समझो OpIndia के ऊपर ऐसा कोई केस हो गया होता और आपको कोर्ट कहता आज के बाद आप ये नहीं लिख सकते, तो इन लोगों ने कितना हंगामा मचाया होता।
हम्म। राइट। हम्म। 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 हाँ, बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म।
इसको कैसे दबा दिया खबर, किसी को पता ही नहीं था।
हम्म।
हमारी फिल्म के बाद अब धीरे धीरे पता चल रहा है, और अट्ठाईस का तो हंगामा ही होगा हमारी फिल्म देख के, काफ़ी ज़बरदस्त।
हम्म। हाँ। <laughs> नहीं, ये बिल्कुल सही बात है कि जब इन पे बात आती है तब तो इनका वो फ्रीडम ऑफ स्पीच का मुद्दा हो जाता है और ये वो, और जब दूसरे की बात आती है तो उसको सॉरी वर्कर और सावरकर और ये सब बोलते फिरते हैं।
आप देखना। हाँ
तो ये तो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा कि मूवी में देखें कि ये चीज़ कैसे आई है निकल के।
नहीं, आप आप ये देखिए, मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ तुमको, तुम तो तुमने आपने तो आर्टिकल्स लिखे हैं बहुत सारे इसके ऊपर, है ना, कि कैसे vaccine हेजिटेंसी फैलाई गई और क्या फॉरेन vaccine पे भी आप लोगों ने लिखे हैं, OpIndia में काफ़ी अच्छे आर्टिकल्स लिखे हैं।
हम्म। हम्म। राइट, राइट। हम्म।
देखिए, विवेक अग्निहोत्री अगर पैसे लेके किसी vaccine को प्रमोट कर रहा है तो मैं इसको मौलिक और नैतिक रूप से गलत नहीं मानता हूँ, है ना।
हम्म। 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 हम्म।
अगर राइट विंग के लोग जवान फिल्म को पैसे लेके प्रमोट करते हैं, मैं उसको भी गलत नहीं मानता हूँ।
हम्म।
एक इंडिविजुअल आदमी उसे पैसे कमाने को क्या जाता है, वो कहता अमिताभ बच्चन अगर वो प्रोडक्ट्स प्रमोट करते हैं या शाहरुख खान जी या आमिर खान वो, या क्रिकेटर्स विराट कोहली वो प्रोडक्ट्स प्रमोट करते हैं जो वो यूज़ भी नहीं करते हैं और कभी करेंगे नहीं, तो ये तो एक बिजनेस गिव एंड टेक है।
ठीक है। हम्म। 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 बिल्कुल। हम्म।
लेकिन अगर कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट के लोग देश के इंटरेस्ट के खिलाफ किसी और चीज को पैसे लेके प्रमोट करते हैं तो ये बहुत चिंता वाला विषय है।
हम्म। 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 कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट के लोग,
Chief minister of Delhi, correct, ये कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट है।
ओके, बिल्कुल। हम्म।
शशि थरूर साहब कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट पे बैठे, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है वो।
हम्म। हम्म। तो आप इन पे इल्ज़ाम लगा रहे हो कि इन्होंने पैसे लेके प्रमोट।
बिल्कुल लगा, इल्ज़ाम नहीं लगा रहा हूं मैं, सत्य बता रहा हूं।
अच्छा।
किसी कारणवश मैं फिल्म में कुछ चीज़ें दिखा नहीं सकता, इसलिए उसे थोड़ा ब्लर आउट कर दिया है इंडियन उसमें, पर फॉरेन की जो हमारी इंटरनेशनल प्रिंट है उसमें नहीं किया है।
हम्म। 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 हम्म।
यहाँ पे अलाउड अलाउड नहीं है इंडिया में, तो इसलिए थोड़ा ब्लर कर दिया।
हम्म। हम्म।
पर आप पढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा, हमने तो दिखाया है अपनी फिल्म में सब।
इंटरेस्टिंग। हम्म।
भाई वो ट्वीट्स उन लोगों ने लिखे हैं, मैंने तो नहीं लिखे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
आ, ये तो वीडियो सारी जगह फैले हुए अरविंद केज
आप एक और केस तो अपने आप ले पे लेने नहीं जा रहे हैं।
कैसे कर सकते हैं केस, तो उनने लिखा है, मैंने थोड़ी कोई मानहानि की, मैं तो वो दिखा रहा हूँ जो इनने किया है।
हाँ। हम्म।
और अरविंद केजरीवाल ने खुलेआम फाइजर की वकालत की है।
हाँ।
नरेंद्र मोदी जी को एम्बेरस करने के लिए पब्लिक में इंटरनेशनली एक कॉन्फिडेंशियल मीटिंग चल रही थी चीफ मिनिस्टर्स और प्राइम मिनिस्टर के बीच में, उसको उन्होंने लीक करके पब्लिक कर दिया।
हम्म। हम्म।
ये कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट वाले को करना चाहिए?
हम्म। हम्म। राइट, बिल्कुल।
आप बताइए सही है गलत है?
हाँ। हम्म। हम्म।
राइट।
हम्म।
दिल्ली में जब इतनी बड़ी क्राइसिस थी तो फाइजर को प्रमोट करना सही था कि गलत था, जबकि उनको ये बताया गया था कि नहीं भाई इंडिया का इंटरेस्ट नहीं है, वो लोग ब्लैकमेल और आर्म ट्विस्ट कर रहे हैं इंडिया को।
हम्म। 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 राइट। हम्म। हम्म।
इंडिया का ये सिक्योर लड़ाई वॉर हर समय सीमा पे बंदूकों से नहीं लड़ा जाता है, कुछ वॉर अलग तरह के होते हैं।
बिल्कुल।
ये बायो वॉर था, इस बायो वॉर में चीफ मिनिस्टर को इंस्ट्रक्ट किया गया था सारे इसकी भाई ये कॉन्फिडेंशियल चीज़ें इसमें ना पढ़ो, पर उन्होंने एम्बेरस करने के लिए जाके पब्लिक में बोला ताकि प्रेशर डाला जा, जा सके।
हम्म।
क्या ये सत्य नहीं है कि उन्होंने एक की जगह चार ऑक्सीजन सिलेंडर चार टाइम ज़्यादा किए तो सुप्रीम कोर्ट की ऑडिट है, मुझे कैसे मानहानि करेंगे?
हम्म। बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म।
करेक्ट। क्या ये सही नहीं है जब ये आग लगती है तो कहा जाता है ज़्यादा अभी राइट्स होती हैं कि अभी अफवाह मत फैलाओ, कुछ बोलो नहीं, चुपचाप बैठ जाओ।
बिल्कुल। हम्म।
आग इतनी लगी है, सिविल एडमिनिस्ट्रेशन क्या है, अगर आग इतनी लगी है तो कम बताओ ताकि लोग पैनिक ना करें, ताकि व्यवस्था जो है काम कर सके।
हम्म। हम्म। हम्म।
क्या ये सत्य नहीं है राहुल गांधी ने सुनामी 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 बोल के सब मर जाएंगे, सुनामी का क्या मतलब है, लाखों लोग मर जाएंगे करके पैनिक क्रिएट की कि नहीं?
हम्म। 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 बिल्कुल।
क्या ये सत्य नहीं है कि भारत के साइंटिस्टों, आईसीएमआर जो वर्ल्ड की सबसे पुरानी रिसर्च एजेंसी है, vaccine रिसर्च एजेंसी, उसके साइंटिस्टों के द्वारा बनाई गई vaccine को अखिलेश यादव जी ने बीजेपी की vaccine बोला, क्या ये सत्य नहीं है?
हम्म। हम्म।
मैंने तो नहीं बोला ये। क्या शशि थरूर जी ने
तो ये सारी चीज़ें मूवी में कहीं ना कहीं किसी रूप में हैं।
कि, किसी किसी रूप में है ही?
हम्म।
और मैं, मेरा विश्वास है ऑडियंस इंटेलिजेंट है, वो खुद पता कर लेगी इस बात को।
बढ़िया। अ, अभी तो खैर मैं भी देखूंगा तो हाँ।
मैं इनको मास मर्डरर मानता हूं, बताऊं इसलिए क्योंकि इन लोगों ने बहुत विनाश, एक रिपोर्ट है, आप फिल्म में देखिएगा, जो इंटरनेशनल WHO की रिपोर्ट है, Indian vaccine workers are the most attacked workers in the whole world.
ओहो। हम्म। हम्म। hmm. hmm.
क्यों मारा? बाराबंकी में जब गए लगाने तो सारा का सारा गांव नदी में कूद गया, कहता है कि हमें हमें बोला कि हम इंपोर्टेंट हो जाएंगे, ठीक है।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
मुस्लिम लोगों को बोल दिया कि आप इंपोर्टेंट हो जाओगे। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर्स ने नहीं लगाया और कई लोग मर गए।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये हेजिटेंसी किसने क्रिएट की, ये पैनिक किसने क्रिएट की, राइट?
बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म।
तीसरी चीज जो थी जो मेरे को बहुत बुरा लगा,
और ये सारी जो चीज़ें हैं इसके इस इनके अराउंड पॉलिटिकल जो नैरेटिव रहता है वो तो खैर हमने देखा जिया है, लेकिन ये सारी चीज़ों को से साइंटिस्ट्स कैसे अफेक्टेड होते थे, क्या वो आपने मूवी में है या आ, आपने बात की तो उनसे?
बिल्कुल भाई, अब जैसे आप vaccine बना रहे हैं, ठीक है, एक इंटरनेशनल लॉ है कि ऐसी इमरजेंसी में चेंज हुआ है आ, कि आप मंकी पर ट्रायल कर सकते हैं।
हाँ। हाँ। हम्म।
साइंस एडिटर्स, उन्हें पता है ये, पर उसे रिसर्च किए बगैर उन्होंने एक ऐसी वो खिला दी फैला दी कि वो एथिकली गलत है और गलत कर रहे हैं।
हम्म।
फिर सब स्टैंडर्ड vaccine है बिना किसी चीज़ को जाने बूझे, फिर ये कि अच्छा थर्ड फेज ट्रायल ही नहीं हुए, सब झूठ।
हम्म। हम्म।
तभी तो भाई फेक आर्टिकल्स बोल के, अच्छा, और अगर फेक आर्टिकल्स नहीं थे ये, और अगर ये मोदी गवर्नमेंट की साजिश थी तो इन्हें अपील क्यों नहीं जा की, की किसी, ये तो बात बात पे अपील करने पहुंच जाते हैं।
हम्म। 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 बिल्कुल। हम्म।
ये तो कुणाल कमरा जैसे लोगों के केस में सुप्रीम कोर्ट पहुंच जाते हैं जिसका कोई अस्तित्व नहीं है डेमोक्रेसी में।
हम्म। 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 हम्म।
इसको क्यों नहीं अपील की, इसके बारे में कोई शब्द क्यों नहीं बोला इनने?
हम्म।
तो उनने क्या दिया, हमें तो वो मिला नहीं है नोटिस, हम क्या बोले, इतना लेम एक्सक्यूज।
हम्म। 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 हम्म।
इनके इंटेंट गलत थे, इनका इंटेंट गलत था।
हम्म।
इन लोगों ने जानबूझ के ये दिखाने के लिए कि देखिए हिंदू गवर्नमेंट है और ये इस इन्हीं की गवर्नमेंट में हिंदू लोग मर रहे हैं, चिताओं की फोटो के साथ एक तरह का बहुत ही अश्लील काम किया और जो मुझे बहुत बुरा भी लगा।
हम्म। राइट। हम्म। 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 हम्म।
और इसलिए I said this film has to tell the truth of this, ये सत्य बताना आवश्यक है।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप मुझे बताइए कि आ, मर तो मुस्लिम लोग भी रहे थे, क्रिश्चियंस भी मर रहे थे, तरह तरह के पारसी लोग नहीं मर रहे थे, उनके यहाँ तो कोई जलाना दफनाना नहीं, वहाँ तो पक्षी लोग उनका वो करते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
उसके बारे में कभी कभी
और वर्नैकुलर मीडिया में ऐसी खबरें थीं, ये ऑब्वियसली इंटरनेशनल और इंग्लिश मीडिया में नहीं पहुंची कि किस तरीके से कब्रिस्तान में लोगों को ज़मीन नहीं मिल रही।
मास ग्रेव्स एक साथ छः छः दस दस लोगों को दफनाया गया एक ही ग्रेव में, उसके बारे में कोई बातचीत ही नहीं हुई।
हाँ। हम्म। हाँ। हाँ। बिल्कुल, हाँ।
तो जो ये, और फिर बेची गई वो फोटो, सब जानते हैं दो दो सौ ढाई ढाई सौ डॉलर में आप अभी चले जा देख लीजिए, जो स्टॉक इमेजेस होती हैं अभी मिल जाएगी आपको दो सौ ढाई सौ डॉलर में।
हम्म। हम्म। राइट। हम्म। हम्म।
मुझे लगा वो गलत था।
हम्म।
तो ये जो पॉलिटिक्स थी ये डायरेक्ट साइंटिस्ट लोगों से रिलेटेड थी, इसका सरकार से कोई नहीं था।
हम्म। हम्म।
जिस जिस चीज़ ने vaccine के बनने में रोड़े अटकाए हैं वो सारी की सारी पॉलिटिक्स सामने है।
हम्म।
अब ये अलग बात है, कोइंसिडेंटली वही नेशनल नैरेटिव है और वही साइंटिफिक नैरेटिव है।
हम्म। हम्म। राइट। तो इसमें जो नाना पाटेकर हैं, अगर देखें कि वैसे तो आपने कहा कि अधिकतर विमेन ओरिएंटेड और विमेन सेंट्रिक है, पर अगर कोई अगर ये क्रिटिसिज्म करे तो फिर नाना पाटेकर आपके मेन एक्टर क्यों हैं, या फिर आप कहेंगे वो नहीं, इस बार पल्लवी हैं और <laughs> पहली बार पल्लवी को आपने पॉजिटिव रोल दिया है कि <laughs> तो क्या वो आप कहेंगे कि नहीं?
हम अब हम अब हम हम पॉजिटिविटी फैलाने आए हैं।
हाँ।
नहीं तो तो क्या है कि भाई वो तो डॉक्टर बलराम भार्गव डायरेक्टर जनरल थे, उन्हीं की टीम थी, लेकिन जो करने वाले थे वो अब उसमें क्या कर सकते हैं।
<laughs> हाँ। हाँ, तो उनका आप जेंडर कहाँ से चेंज कर देंगे? हाँ। हाँ।
अब जैसे आप चंद्रयान का देखिए, सारी तारीफ तो औरतों की हो रही है, लेकिन कोई तो लीडर होगा उस वक्त, बॉस कोई थे।
हाँ। हाँ। हाँ, राइट।
तो सिर्फ इसलिए कि कोई आदमी है वहाँ पे एक लीड कर रहा है टीम, तो इसलिए उसको हटा दिया जाए चित्र से, वो भी सही बात नहीं है।
हम्म। राइट, बिल्कुल, हाँ, वो ज़रूरत से ज़्यादा ही वोकिज्म हो जाएगा कि भाई सच्चाई में कोई मर्द है, आपने ज़बरदस्ती उसको औरत बना दिया सिर्फ एक वर्चुअल सिग्नलिंग के।
और हाँ, और जबकि वो लीडर ओपनली अपनी किताब में और सब जगह पे इस बात का क्रेडिट कहता है इसमें मैंने कुछ नहीं किया, सारा का सारा महिलाओं ने किया, अगर वो ये क्रेडिट दे रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
And he was more in an administrative post than he was not inside the lab.
hmm. हम्म।
Inside the lab तो ये औरतें ही थी,
जी बिल्कुल। तो वैक्सीन वार बेसिकली जैसे आपने शुरू में बोला था कि ये एक victory movie है, तो जो मतलब एक तरीके से जो ये पूरे अभी जिन लोगों के बारे में भी बात की कि जिन्होंने निगेटिविटी फैलाई vaccine के अराउंड और कोविड के अराउंड, ऐसा दिखाया कि मतलब सिर्फ निगेटिविटी ही फैलाई, चाहे वो लॉकडाउन के अराउंड हो या डेथ फिगर्स के अराउंड हो या फिर वो जो इमेजेस हैं वो वाले, उसको एक तरीके से आप कह रहे हो कि नहीं, इसके जो पॉजिटिव चीज़ें बहुत सारी चीज़ थी जो एक तरीके से भुला दी गई, you want to, हाँ बताई ही नहीं गई, वो एक तरीके से ये रीइंफोर्स करेगा।
बताई नहीं गई। ओ या।
हाँ, उस हिसाब से ये कश्मीर फाइल से बिल्कुल अलग है कि कश्मीर के बारे में यूँ दिखाया सिर्फ पॉजिटिव पॉजिटिव, मतलब इमेजिनरी पॉजिटिव चीज़ कश्मीरियत दिखाई गई थी, आपने उसका एक डार्क ट्रूथ दिखाया और यहाँ एक डार्क जो है एक बनाया गया था माहौल, और अब आप उसका एक हिडन अच्छा वाला ट्रूथ दिखा रहे हो, तो एक तरीके से ये एक हाँ।
कश्मीर थोड़ा पेसिमिज्म की फिल्म थी, बहुत डिप्रेसिंग खत्म होती थी, ये ऑप्टिमिज्म की फिल्म है।
राइट, हाँ, एग्जैक्टली। तो उसमें कि ये, यहाँ इसका जो ट्रुथ है, मतलब जब कश्मीर फाइल्स खासकर लास्ट सीन देख के जो बंदा बाहर निकलता था सन्नाटे में रहता था, कुछ सोचता था, तो आ, इसमें लेकिन वो बंदा जब बाहर निकलेगा तो वो फीलिंग नहीं होगी, वो सोचे, हाँ, खुशी के मारे इस बार गिली होंगी।
उसकी आंखें गीली होंगी, खुशी के मारे उसकी आंखें गीली होंगी, इस बार रो गीली होंगी।
और लेकिन जैसे उस आ, कश्मीर फाइल्स ने एक हिस्ट्री को नए नज़रिए से देखने के लिए मजबूर किया, आपको पूरा यकीन है कि ये मूवी कोविड और उसके अराउंड जो चीज़ें हैं उसको नए नज़रिए से देखने को मजबूर करेंगी लोगों को?
ये आ, अभी तक हमने बीस एक स्क्रीनिंग की है, तो मतलब समझ लो तीन चार सौ के साथ, तो आज सात आठ हज़ार लोगों ने ये फिल्म देखी है।
हम्म।
और अक्सर क्या होता है, एक फिल्म का ना अलग अलग टारगेट ऑडियंस, अलग अलग तबके में अलग अलग रिएक्शंस होते हैं।
हम्म। राइट। हम्म।
वही फिल्म आप भोपाल में दिखाओ अलग रिएक्शन मिलेगा, न्यूयॉर्क में दिखाओ अलग होगा, पर इसका यूनिवर्सली एक ही रिएक्शन है।
हम्म। हम्म।
चाहे वो कांग्रेसमैन देखे हो अमेरिका में, सेनेटर्स देखे हो, रिपब्लिकन पार्टी के प्रेसिडेंट ने भी देखा, ऐसे बहुत सारे साइंटिस्ट, डॉक्टर्स, इंडियनों ने भी देखा, मुस्लिम्स ने देखा, ज्यूज, हर तरह के तबके के लोगों ने इस फिल्म को देखा है अभी तक।
हम्म। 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 अच्छा। हम्म। हम्म।
हमने आईआईएम में भी दिखाई, आईआईएम के स्टूडेंट्स और फैकल्टी ने भी देखा।
हम्म।
चेन्नई में तो बिल्कुल देसी, राइट विंग, तमिलियन, ट्रेडिशनल, जिनको लोग देसी मानते हैं ना, ये तो कुछ उन लोगों ने अभी 500 लोगों ने वो देखा।
हम्म। हम्म। हम्म।
या एक यूनिवर्सल चीज़ तो समझ में आ रही है।
हम्म।
एक तो लोगों को न्यू इंडिया पे कॉन्फिडेंस गेन कर रहे हैं कि अरे यार ये हमारा देश ये कर सकता है, और एक चंद्रयान के कारण भी थोड़ा हुआ है और ये उसको और रीइंफोर्स ही करेगा इसके बाद।
हम्म। हम्म। राइट। हम्म। हम्म। हम्म।
और दूसरा जो इंडिक फेमिनिज्म है उसको लेके कर रहा है, पर उससे भी ज़्यादा बड़ी बात लोगों को ये समझ में आ रहा है कि इस देश में कितनी अच्छी चीज़ें होती हैं जिसके बारे में कोई बताता ही नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
और हालांकि ये फिल्म लीडरशिप की, पॉलिटिकल लीडरशिप का कहीं नामो निशान नहीं है इस फिल्म में, डेलिबरेटली नहीं है, मैं जानबूझ के नहीं, क्योंकि मैं एक पॉजिटिव लार्जर थॉट को मैं इस चीज़ में
अच्छा। हम्म। हम्म। तो नरेंद्र मोदी या कोई भी इस तरह का नाम इसमें नहीं है।
हाँ, लेकिन भाई अब आप अगर आप जानते हैं एक एक प्रेजेंस होती है ना घर में, आपके ताऊ जी भले ही अभी हमारे वार्तालाप में ना बैठे हों, लेकिन अगर अंदर है तो उनकी एक प्रेजेंस फील होती है, तो आपको समझ में तो आ जाएगा लीडरशिप चल कैसे रहा है।
हम्म। हाँ। हम्म। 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 हाँ, right.
But I deliberately didn't want to go that zone, क्योंकि मुझे पता है ये इतने कमबख्त लोग हैं कि ये फिर फिल्म को कंफ्यूज करके कहीं और ले जाएंगे।
हम्म। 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 हम्म।
तो मेरी कोशिश ये रहती है कि मैं अपनी बात इस तरह से कहूँ कि मुद्दा ना खो जाए, कॉन्वर्सेशन हो, मुद्दा ना खो जाए।
हम्म। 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 हम्म।
तो हमने प्राइमरीली साइंस और लैब में ही फिल्म को रखा है।
हम्म।
हम चाहते हैं लोगों का भारत पे विश्वास हो।
हम्म।
अब मैं ये देखना चाहता हूँ, मैं सच्ची में देखना चाहता हूँ अब ये किसको अटैक करेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
ठीक है, तो मैं जब ये कह रहा था तो अभी तीन चार दिन पहले इन्हीं जर्नलिस्ट लोगों ने, वायर की ही जो साइंस एडिटर वगैरह, इन लोगों ने जो ये जो साइंटिस्ट हैं औरतें, उनको टारगेट करना शुरू कर दिया ट्विटर वगैरह में। खूब एक लॉबी लेके आया जो उनको अटैक करने लगी। फिर उन्होंने उनको ब्लॉक कर दिया scientist, because as a government protocol they are not allowed to write too much on social media. तो उन्होंने ब्लॉक कर दिया कि भाई काय को हम फंसे कल को।
बेसिकली वही vaccine के ये सेफ नहीं था वगैरह, वही सारी चीजें।
हाँ, ये तो नहीं कि तुम तो ये है वो है बिके हुए हो, कुछ भी पर्सनल अटैक्स। आप जहाँ
ओके।
साइंटिस्टों का ये कहना है कि आप हमसे साइंस की बात करिए तो हम आपसे बात कर सकते हैं। अब आप ये बोल दें अरे आप तो ये हैं, आप तो अब विवेक के दोस्त हैं इसलिए कर रहे हैं, या आप वो हैं, आपने लाल साड़ी क्यों पहनी है, आप बिंदी क्यों लगाती, पर्सनल अटैक्स के अगेंस्ट। पर ये लोग क्या करते हैं, पर्सनल अटैक करके आपको डिमोरलाइज करते हैं। या मुझे अटैक करना होगा, मेरी बेटी की फोटो उठा के चिपका देंगे, तो आदमी डिमोरलाइज हो जाता है ऐसे में और हड़बड़ा जाता है। आपके साथ तो हो चुका है, है ना, तुम तो बहुत ही छोटी बच्ची थी और मेरे साथ अभी हो रहा है, बड़ी हो गई मेरी बेटी, पर उसको ये लोग करते हैं। ये इनकी स्ट्रेटजी रहती है। तो that's what they are trying to do now. पर लीडरशिप की जहाँ तक बात है, बिना लीडरशिप के कैसे होता? मैं आपको फिल्म में है नहीं पर एक किस्सा बताता हूँ, डिलीटेड सीन में है, आएगा।
ओके।
नरेंद्र मोदी ने क्या किया, एक बड़ी स्मार्ट स्ट्रेटजी की। उन्होंने कहा इंडिया का सबसे बड़ा प्रॉब्लम है रेड टेपिज्म और ओवरलैपिंग।
बिल्कुल।
अब आप मुझे चिट्ठी लिखेंगे, फिर मेरा सेक्रेटरी पढ़ेगा, फिर वो कहीं कहीं होगा, फिर वो जवाब देगा। उन्होंने कहा कि इन सब लोगों को क्वारंटीन कर लो। ओके, क्वारंटीन मतलब इनको वो क्या बोलते थे उस वक्त, बबल बना दो। और जितने डिपार्टमेंट, नेवी, हेल्थ, ये air force, postal, can you believe it, postal कई जगह पे जो है आप जा नहीं सकते, पोस्टल डिपार्टमेंट हेल्प करेगा, airlines, health, science,
I think even ministry of fertilizers हाँ, क्योंकि
हाँ उनको भी, सबको एक बड़ी सी टेबल में बैठा दिया। कहा अब अगले कई, जब तक इंडिया सेफ नहीं हो जाता आप सब रोज यहाँ बैठेंगे और आपको कोई सामने सामने निश्चय करो जो निर्णय लेने। तो जो एक लंबी प्रोसेस थी जिसको डेढ़ दो साल लग सकते थे सिर्फ रेड टेपिज्म में, वो कट डाउन करके सात महीने में हो गई, राइट। दूसरा एक जो मैं तारीफ करता हूं नरेंद्र मोदी की जिस बात के लिए, कोविड की, बाकी पॉलिटिकल एनालिस्ट बताएं, कोविड में उन्होंने क्या किया, एक बहुत स्मार्ट पॉलिटिकल काम किया। इन लोगों को उलझा के रखा ऊटपटांग चीजों में, कहते थे थाली बज रही है बजाओ, तो है ना, क्योंकि उन्हें पता था इतने बड़े देश को कैसे कंट्रोल किया जाए। पर बैकग्राउंड में पता है तब क्या चल रहा था, हमारे साइंटिस्ट लोग ईरान से, ये साइंटिस्ट वॉर जोन में जाके, वहाँ मास ग्रेव्स हो गई थी, वहाँ जाके आ, कितने बारह सौ कितना नंबर है उतने शिया मुस्लिम्स को लेके आए वापस। ये किसी को पता है? ये आईसीएमआर के साइंटिस्ट लोगों ने किया है।
उनको वापस लाए, इवैक्यूएशन किस्म का।
हाँ, इवैक्यूएशन मतलब बिना टेस्ट के कैसे करें, ईरान में लैब नहीं था।
हाँ हाँ राइट।
वो कहते हैं हमारे मजहब में हम लैब बनाते नहीं, कोरोना को हम मानते ही नहीं है, तो आप लाओ कैसे?
राइट।
ये साइंटिस्ट लोग गए, इनके ऊपर अटैक कर दिया, वो जो मुजाहिदीन के वो जो क्या मिलिशिया है वहाँ का, उन लोगों ने अटैक किया तो भाग के किसी गांव में गए, फिर गांव वालों ने अटैक कर दिया, फिर इनने आके इंडियन एम्बेसी के बेसमेंट में लैब बनाई हमारी फिल्म में सब है, आप देखिएगा।
अच्छा, ये ये चीज़ है फ़िल्म में।
और मैं वही चीज़ें हैं जो पब्लिक नहीं जानती और जो मीडिया कभी बताएगा भी नहीं, कभी नहीं बताएगा।
हम्म। कभी नहीं बताया यस। हम्म।
क्यों? इससे तारीफ होती है, देश की तारीफ होती है, लीडरशिप की तारीफ होती है।
हम्म।
अच्छा, दोनों में से किसी की भी तारीफ हो इनको प्रॉब्लम हो जाता है। तो, तो हालांकि फिल्म में हमने मोदी जी की बात नहीं करी है कहीं पे भी, लेकिन obviously the credit goes to without prime minister leadership ये संभव कैसे है?
हाँ। या या हाँ। हाँ, और जैसा आपने कहा इतने सारे मिनिस्ट्रीज, इतने सारे डिपार्टमेंट्स, लगभग नामुमकिन था कि right
हाँ, he thought like a private corporate CEO and leadership he showed.
right right हाँ।
तो collaboration, he forced these people to collaborate, और इससे successful public private fastest collaboration हुआ भी नहीं है between ICMR and Bharat Biotech.
hmm hmm हम्म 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 Right right. तो ये अ, अभी भी आपने भी हर जगह जैसे Movies दिखाई, अभी आपका दिल्ली में भी स्क्रीनिंग है, ये मुझे लगता है ये आप ही का एक यूनिक तरीका है <laughs> कि, पह, कि पहले ही ऑलरेडी आपने मूवी लोगों को दिखा रखी है। ये इस पे मैं मूवी से हट के जाऊंगा, ये कश्मीर फाइल्स में भी हुआ, बुद्धा में भी और ताशकंद फाइल्स में भी हुआ, इसके पीछे क्या सोच है? एक कोई तो ये भी सोच सकता है कि भाई आपके जो अ, जो आपको सपोर्ट कर सकती है जो ऑडियंस, अगर उसको पहले ही फ्री में दिखाई दोगे तो भाई ये तो कैनिबलाइज कर रहे हो अपने ही ऑडियंस को। तो लेकिन हाँ।
देखो यार, पहले हम हेट और चॉकलेट बनाता तो कभी नहीं दिखाता है ना, वो हेट स्टोरी चॉकलेट गोल तो कभी नहीं दिखाता, और कोई डायरेक्टर करता भी नहीं, पूरे विश्व में कहीं नहीं करता।
<laughs> हाँ हाँ
भाई कहीं चार लोगों ने बुराई कर दी तो, और हम कोई क्यूरेटेड ऑडियंस तो है नहीं।
हाँ हाँ राइट
हमने तुमसे कहा, तुमने कहा मेरे दस दोस्त आ रहे हैं, आ गए, भाई वो अंदर क्या सोच रहा है क्या नहीं सोच रहा हमें क्या पता।
हाँ बिल्कुल। हम्म हम्म
हमारा लीक भी हो गया, जैसे ये आ, वो अरविंद केजरीवाल वाला जो, जो दिल्ली सरकार का जो है, किसी ने देखा कहीं बेंगलोर में, उनने उनको बता दिया, अब वो लोग मेरे पीछे पड़ गए हैं जान के।
हम्म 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 हम्म
और 28 को आप देखिएगा सबसे बड़ा ऑपोजिशन इस फिल्म का केजरीवाल जी की ही पार्टी से आने वाला है, कांग्रेस से नहीं आएगा, आएगा ही।
हाँ हाँ नहीं नहीं, जैसे ही आपने वो बताया तो वही होगा ही। हम्म
तो उसके पीछे कारण ये है कि जो मेरे को बुद्धा इन ट्रैफिक जैम के वक्त पाँच साल बैठा, घर में जो बैठा, तो मुझे ये समझ में आ गया इतना पैसा मेरे पास कभी होगा नहीं कि मैं हाइप क्रिएट कर सकूँ, क्योंकि मैं स्टार्स के साथ काम नहीं करता हूँ।
हम्म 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 राइट।
बिना स्टार की फिल्म को हाइप आप क्रिएट कर नहीं सकते।
हम्म
तो मैं करूँ तो करूँ क्या, कहाँ जाऊँ?
हम्म हम्म
तो मैंने कहा सबसे अच्छा तरीका लोगों को दिखाओ, कुछ लोगों के रिएक्शन लेते जाओ, फिल्म को ट्यून करते जाओ, छोटा करते जाओ, ठीक करते जाओ।
हम्म हम्म अच्छा।
और हम करते भी हैं, थोड़ी बड़ी फिल्म से शुरू करते हैं धीरे धीरे।
हम्म हम्म तो ये पोस्ट प्रोडक्शन में ये सारी चीज़ें आप इनकॉर्पोरेट थोड़ा बहुत जो हो सकता है।
हाँ हाँ, अभी हम अभी थोड़ा थोड़ा छः, अभी हम छः, हमने सेंसर सर्टिफिकेट इसका तीन बार लिया है, मतलब तीन बार करेक्शंस किए हैं इसमें, छोटी छोटी चीज़ें ट्वीक करते गए, ट्वीक करते गए, ट्वीक करते गए, तो हमें पब्लिक रिएक्शन भी समझ में आता है।
हाँ। ओके। हम्म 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 हम्म
दूसरा क्या होता है कि लोग देखते हैं जब उसको, तो एक वर्ड ऑफ माउथ भी होता है। तो this is a format.
हम्म हम्म
मैंने कहा ये लोगों की फिल्म है तो डायरेक्ट मार्केटिंग करते हैं। पहले नहीं होता था डायरेक्ट मार्केटिंग, एक आदमी फ़ोन करता था साहब तो हमने डायरेक्ट मार्केटिंग का फॉर्मूला जो है वो पकड़ा है।
राइट। हाँ हाँ राइट। हाँ, क्योंकि मुझे नहीं लगता कोई भी करता है। I mean इसके प, हाँ कर, हाँ।
नहीं, कर, कर ही नहीं सकता, कर ही नहीं सकता। मुझे एक बहुत बड़े स्टार हैं, उनकी अभी फिल्म कहीं फॉरेन वॉरेन में गई किसी फेस्टिवल में, तो वहाँ से मैसेज आया कि विवेक से बताओ यार ये इंटरनेशनल मार्केटिंग जानता है, कैसे करेंगे।
हाँ।
<laughs> मैंने मैं फॉर्मूला बताऊंगा तो वो मेरे को जूता मार के भगा देंगे।
<laughs> हाँ।
कहले बताओ तो क्या फॉर्मूला है। मैंने कहा अपनी फिल्म तीन चार महीने पहले से दिखाना शुरू कर दो। कहले पागल हो गया है क्या, सारे पैसे डुबाएगा, कोई और तरीका बता।
<laughs> एग्जैक्टली कहाँ।
मैंने कहा उसके लिए आपके वहाँ के पीआर लोग हैं, उनसे पूछिए, हम तो यही जानते हैं भाई।
<laughs> और ये मतलब टचवुड अब तक वर्क कर रही है सारी में, और वैक्सीन वार में भी बिल्कुल वर्क करेगी, क्योंकि जिस तरीके का, जैसे आपने कहा कि जो सारी चीज़ें हैं जो कि कभी दिखाई नहीं गई, बोली बताई नहीं गई, वो जानना लोगों को काफ़ी ज़रूरी है। तो आ, आपने लेकिन कहा कि आप हम स्टार के साथ काम करते नहीं है, ये थोड़ा अनफेयर होगा ना पल्लवी जी के लिए। और <laughs> मतलब मेगा स्टार, सुपरस्टार जो अपनी हाइप क्रिएट करते हैं।
नहीं नहीं देखो, नहीं, ये लोग they are नहीं नहीं मेरा मतलब आ, हम हम जो एक्टर्स जो एक्टर्स हैं और स्टार हो गए उनके साथ काम करते हैं, जो सिर्फ स्टार हैं और एक्टर नहीं है उनके साथ काम नहीं करते।
हाँ, हाँ, हाँ।
थोड़ा सा उसमें फ़र्क है।
<laughs> तो, तो ये नाना पाटेकर को कैसे ज़ीरो इन किया कि वो कि क्यों फिट रहेंगे इस रोल के लिए?
इसलिए क्योंकि देखो ये रोल, मैं बताता हूँ, इसके पीछे एक, एक लॉजिक थी हमारी, वो ये थी, हमने कहा ये रोल है क्रेडिबिलिटी वाला, इसमें अगर ऐसे किसी आदमी को लेके आएंगे जो उस क्रेडिबिलिटी को पोर्ट्रे नहीं कर सके तो दिक्कत जाएगी।
हाँ। हम्म। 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 हम्म।
तो हमने कहा परफॉर्मेंस में किसकी क्रेडिबिलिटी है, तो वी स्टडीड, सब बड़े अच्छे एक्टर्स, बड़े एक्टर्स, सबने कहीं ना कहीं दो चार फिल्में छापी हैं, ऐसे ही गंदी एक्टिंग करके निकाल दिया, चाहे कोई भी हो।
हम्म। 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 हम्म।
नाना इकलौता बलराज साहनी के बाद एक ऐसा एक्टर है जिसने अपने करियर में एक रोल में भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया।
हम्म। हम्म।
ये एक रीज़न था। मैंने कहा ये इसकी परफॉर्मेंस की क्रेडिबिलिटी है।
हम्म। हम्म।
दूसरा मैंने कहा ये पागल आदमी है, बिल्कुल पागल एक्टर है, इसको जब रोल समझ में आ जाएगा तो ये किसी भी लेवल तक जा सकता है उसको परफेक्ट करने के लिए।
<laughs> हाँ, हाँ। हम्म। हम्म।
और डॉक्टर बलराम भार्गव के रोल के लिए आवश्यकता, फिल्म देखोगे तो आपको समझ में आएंगी कुछ चीज़ें, क्योंकि देखिए एक तो मास्क पहने हुए हैं, वैनिटी नहीं है, शक्ल नहीं है, एक कमरे में बंद है, देसी सरकारी कपड़े हैं, कोई फैमिली नहीं है, कुछ यानी कुछ करने को ही नहीं है, और उस वैक्यूम में आप कुछ ऐसा कर रहे हैं जिस पर पूरे भारत को विश्वास हो, राइट।
हम्म। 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 हम्म।
और जो आदमी लगे कि एक डिक्टेटर भी है लेकिन अंदर से एकदम मोम की तरह भी हो, ये थोड़ा कॉम्प्लेक्स एक्टिंग थी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मैंने नाना के बारे में सोचा, और पर सबने कहा नाना से मत करो भैया काम, वो तो मारता है सेट पे, डायरेक्टर को खींच के मारते मारते ले गया था, एक बहुत बड़े डायरेक्टर को महबूब स्टूडियो मारते मारते गेट के बाहर तक ले गया था।
हम्म। हाँ,
तो मुझे पता था कि जब लोग कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं तो वो चिढ़ता है, और वो है भी नाना थोड़ा पागल, और ईश्वर करे ऐसे और पागल एक्टर्स हैं। भारत की सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि हमारे पास पागल एक्टर्स नहीं है, हमारे पास सब बहुत कंफर्टेबल एक्टर्स हैं, कन्वीनियंट एक्टर्स हैं। तो मैं जब नाना से मिलने गया था तो रहता भी पता नहीं कहाँ, पूना से दूर, खड़क खड़कवासला के, हाँ वहाँ खेत में, फिर सब खेत खुद किसान हो गया, पाँच साल से काम नहीं किया है, फिल्मों में खुद किसान जैसा हो गया, और मराठी पूरे टाइम तो हिंदी इंग्लिश का भी वो चला गया।
वो तो आई थिंक फार्मिंग वगैरह भी शुरू कर दिया है। हाँ। हाँ। हम्म। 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 राइट।
जो किसान आते मिलने पाँव छूते हैं नाना, नाना भी पलट के पाँव छूता है। ऐसा एक कल्चर गांव में क्रिएट किया उसने कि भाई तुम मेरे पाँव छू रहे हो तो मैं भी तुम्हें इज्जत दूंगा, पाँव छू।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो और पानी एक प्रोजेक्ट पे काम करता बहुत, यानी आमिर खान साहब भी करते हैं उनका, लेकिन नाम है, लेकिन नाना ने जितना काम किया।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
तो जब मैं गया मिलने तो मैंने नाना से बोला कि भाई देखो ऐसा है, मैं, मेरी समस्या यही, सब कहते हैं कि तुम मारते हो, पर एक बात सुनो तो मुझे चार झापड़ मार लेना एक की जगह, लेकिन जो लिखा है ना इसमें मैं कुछ चेंज नहीं करूँगा।
हम्म। हम्म।
तो वो सतर्क हो गया, कहना ये क्या डायरेक्टर ऐसा बोलता है।
अच्छा।
वहीं पे दस मिनट में डिसीजन हुआ था।
हम्म। हम्म। हम्म।
कहने तेरी फिल्म क्या है?
हम्म।
मैंने कहा मेरी फिल्म एक बहुत ऑर्डिनरी आदमी जो बहुत एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी काम करता है उसके ऊपर है।
हम्म। हम्म। हम्म।
कहना क्या एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी काम करता है?
हम्म।
मैंने कहा सारी दुनिया कह रही है इंडिया कांट do it, एक अकेला आदमी जो विश्वास करता है इंडिया कैन डू इट, और अल्टीमेटली इंडिया डज इट।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसने मुझे देखा, कहता अच्छा चल खाना, और खाना ना बना के खिलाया सब, मछली वछली लाया ये वो, मैं तो वेजिटेरियन हूँ, सब्जी वब्जी, और जब तक आप नहीं खा लो पूरा खाना, जैसे औरतें नहीं घर की अपनी गृहिणियाँ बिहार यूपी में जब तक परोस के आप ना खा लो तब तक वो नहीं खाती, उसके बाद ही करता है।
हम्म। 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 हम्म।
उसने कुछ ऐसा कल्चर बना रखा है, पहले दूसरों को खिलाता है फिर खाता है।
हम्म। हम्म।
तो वो सब हुआ दुनिया भर का। फिर कहता देख
हम्म।
तूने रिसर्च किया है, ये मेरी दुनिया है नहीं, मैं साइंस साइंस समझता नहीं, लेकिन तुम्हारा जो ये विश्वास है I India can do it, ये मेरा भी विश्वास है।
हम्म। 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 हम्म।
तो हम विश्वास के लेवल पर जुड़ते हैं, मेरा विश्वास मत तोड़ना, उसके बाद अब तू जो कहेगा मैं वो करूँगा।
हम्म। हम्म।
और सच्ची में ये लोग बैठे हैं जानते हैं, नाना ने कभी मुझसे पूछा भी नहीं क्यों क्या कैसे।
हम्म। हम्म। हम्म।
कॉन्ट्रैक्ट में लिखवाया कि मैं आठ घंटे से ज़्यादा काम नहीं करूँगा, सही भी है, सत्तर बहत्तर साल की उम्र में आदमी थक जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
बारह बारह चौदह चौदह घंटे वो काम करता था, हम जाना चाहे वो जाने नहीं दे, क्या नहीं।
अच्छा। हम्म। हम्म।
और आप फिल्म देखिए जो पूरी उसमें ऑथेंटिसिटी है, सारे एक्टर्स, पल्लवी हो, गिरजा ओक हो, इन लोगों ने इतनी ऑथेंटिसिटी लाए हैं कि जब साइंटिस्ट लोगों ने फिल्म देखी तो वो रो पड़े कि नहीं ये तो हमने विवेक को कभी इंटरव्यू में बताया भी नहीं, ये कहाँ से आपने निकाला कुरेद के।
हम्म। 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 हम्म।
तो that way I think I was lucky to have Nana, Pallavi, Raima. Raima एक नए रूप में आप देखेंगे इसमें, हालांकि नेगेटिव है, you love to hate her.
हम्म। हम्म। हाँ हाँ, या that's that's actually the mark of a good actor कि भले ही आप एक्टर को पर्सनली पसंद करें, लेकिन अगर उसके कैरेक्टर को आप हेट करें।
तो अरे यार, पर कई लोग बहुत ट्रोल कर रहे हैं, कहने लगे अगर आपको लेना था ऐसा रियल लाइफ तो इतनी सुंदर लड़की हो कि <laughs> इसमें तो चिढ़ भी नहीं आ रही, नफरत भी नहीं आती।
हाँ।
तो
नहीं नहीं, वो जब एक बार देखेंगे तो एक्टिंग आपको नफरत करना सिखा देगी। आई थिंक अच्छे एक्टर का वही मार्क होता है कि आप उस एक्टर को, लेकिन उसके अ, अगर आप कैरेक्टर से, हाँ बिल्कुल, हाँ, या फिर इवन बुद्धा इन ट्रैफिक में कि हाँ अचानक आपको एक अलग चेहरा दिखता है, तो वो है।
सिखा देंगे यार, या या जैसे पल्लवी ने किया कश्मीर फाइल्स में, यू हेट हर यार, हाँ उसमें भी, हाँ
तो हम I am sure कि और एक अच्छा डायरेक्टर रहेगा तो वो एक्टर से बाहर निकाल ही लेगा। तो बट लोगों ने क्या आपको मना भी किया कुछ लोगों ने कि ना विवेक के साथ तो नहीं करेंगे आपने, या अब आप ऐसे लोगों को अप्रोच ही नहीं करते?
अब नहीं करते।
हाँ, पहले I think हुआ था।
हाँ, पहले करते थे, अब कश्मीर फाइल्स के बाद इतना तो हमें कॉन्फिडेंस आया कि अब ठीक है, मतलब फिल्म बिना उनके चल सकती है, तो अब हम अप्रोच ही नहीं करते।
हाँ, हम्म, हाँ, हाँ,
और दूसरा, अब हमने एक कसम खा ली है कि जो हमारी आइडियोलॉजी पे बिलीव करेगा हंड्रेड परसेंट बिना डाउट के उसी के साथ काम करेंगे।
हम्म, हम्म, हम्म,
पहले ऐसा नहीं था, कश्मीर फाइल्स के वाले मैं ज़्यादा चिंता, हमने नसीर साहब को भी लिया था, लेकिन अब मुझे एक बात समझ में आई क्या है ना, फेथ कैन मूव माउंटेन्स.
हम्म, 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 हम्म।
अगर हम, भाई मेरा विश्वास है कि भारत एक अच्छी कंट्री है,
पर ये थोड़ा काउंटर इंटुइटिव नहीं है कि कश्मीर फाइल्स ने कमर्शियली भी इतना सक्सेस किया, at the end of the day all of them are professionals, उनको पैसे से मतलब है, तो actually they would be much willing to work with you कि भैया ये तो हाँ हाँ
they are, of course they are. मुझे सब गले मिलते हैं, मेरे को फ़ोन करते हैं कि ये कर लो वो कर लो।
हाँ,
अभी आप जो स्टार, वो टॉप के तीन स्टार्स को छोड़ दीजिए, तीन खान स्टार्स को छोड़ दीजिए, तीन चार को छोड़ दीजिए, उसके बाद किसी का कोई प्रॉब्लम नहीं, मुझे फ़ोन करते हैं, सब मिलते हैं, गले मिलते हैं एकदम।
पर अब आप उल्टा अब नहीं आप चाहते। हाँ, हम्म, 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 हम्म,
मुझे अभी रणवीर सिंह मिला था एक फंक्शन में, तो उसने मुझे गोदी में उठा लिया, कहना सॉरी सर मैं कुछ गलत करूँ तो मुझे बताना, ये वो ये वो सब।
हाँ, हाँ,
मुझे सबसे बड़ा प्रेम का कई ऐसा लोगों को ये, पर मैं अपनी एक हमने दुनिया बनाई। और दूसरा क्या है, अगर हम इस तरह की फिल्में बना सकें बिना इन स्टार्स के बॉलीवुड टाइप के, तो आप ये देखो कि अगर ये फिल्म थोड़ी भी चलती है, देखो ये पूरी फिल्म हमने अपने पैसे से बनाई है, ये फिल्म हमारी है, कोई इसमें आउटसाइड स्टूडियो नहीं, प्रोड्यूसर नहीं, जो भी हमने थोड़ा बहुत कश्मीर, मैं और पल्लवी, बस दैट्स इट, और कोई चीज़ कोई नहीं, कोई भी नहीं है दुनिया में।
हम्म, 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 अच्छा, हम्म, अच्छा, हमारी इन द सेंस आपकी पल्लवी जी की, अच्छा, और कोई नहीं है। ओह ओके, हम्म,
जो पैसा हमने कश्मीर फाइल से कमाया थोड़ा बहुत, उतना नहीं कमाया जितना लोग सोचते हैं, क्योंकि वो जाता तो और लोगों को है हमारे पास, वो वो बिजनेस है।
हम्म, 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 हम्म। <laughs> बिल्कुल हाँ, वो तो ओवरऑल बिजनेस है वो, हाँ, पूरा का पूरा आपके पैक पॉकेट में नहीं जा रहा है।
अब उसमें पॉकेट में नहीं, और उसमें तो भाई Zee was the main studio, Abhishek Agarwal थे, वो सब थे, हम तो सबसे छोटे पार्ट थे उसके।
हाँ, right, हम्म, हम्म,
लेकिन we use this money to make this film. हमने एक रिस्क लिया, कैलकुलेटेड रिस्क है, ऐसा नहीं हम बेवकूफ़ हैं, हमें भी कुछ समझ में आता है, तो हमने कैलकुलेटेड रिस्क लिया।
हम्म, हम्म, <laughs> हम्म,
अगर ये फिल्म अपना पैसा रिकवर कर लेती है, ये करीब दस से एक करोड़ में बनाई, डेढ़ दो ढाई करोड़ हमारा इसमें, वो साढ़े बारह करोड़ की फिल्म है ये।
हम्म, अच्छा,
अगर हमारे पच्चीस करोड़ का बिजनेस होता है तो हमारा ये पैसा पूरा वापस आ जाएगा।
हम्म, बिल्कुल,
This will empower us to use this money to make another film like this, और उसमें हम कई सारे नए डायरेक्टर्स को खड़ा कर सकते हैं।
हम्म,
जैसे मोपला फाइल्स अभी समझो मैं नहीं बना सकता हूँ, या चंद्रायन में नहीं बना सकता हूँ, कोई और तो बना सकता है, क्योंकि मेरे पास तो लिमिटेड टाइम है।
हम्म, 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 हम्म,
तो we can use this money, तो हम एक छोटा पैरेलल एक नई इंडिपेंडेंट इंडस्ट्री खड़ी कर पाएंगे।
हम्म, Great, hmm, या and that that is something we need badly.
That is the intention.
मतलब अभी आप इंडिपेंडेंटली एग्जिस्ट एग्जिस्ट क्या सर्वाइव कर पा रहे हो रादर बॉलीवुड में, और अब तो खैर सक्सेसफुल रहे हो, वो सबसे बड़ी बात थी।
अरे वो सक्सेसफुल बाहर वालों के लिए है, उसका कोई मीनिंग नहीं है।
<laughs> नहीं नहीं, सक्सेस इन द सेंस कि भाई Movies एक्सेप्ट हो रही हैं, चल रही हैं, बन रही हैं, और ये जितने भी एम्बार्गो वगैरह है उसके बावजूद अगर हो रही है तो वो हम सबकी, जैसा मेरे एक दोस्त ने और हम सबके दोस्त ने ईयर ऑफ रैट करके जो वो है कि वो जब मूवी जितना ज़्यादा बिजनेस कर रही थी ना, कई वो थ्री इडियट्स का है ना कि भाई आपका दोस्त बड़ा अच्छा करे तब भी आपको जलन होती है, वो चीज़ लेकिन वहाँ नहीं थी, है ना, कि वो हमें लग रहा है ये हमारी मूवी है, है ना, वो हाँ सौ करोड़, दो सौ, तीन सौ करोड़, ये हमें नहीं लग रहा था यार विवेक तो बड़ा पैसा ले जा रहा है, हमें क्या मिला, ऐसा कुछ नहीं है।
हाँ हाँ हाँ। नहीं थी, नहीं थी, हमारी मूवी है, और थी भी, थी भी, ये कमा के ले गया।
वो you know उसने कहा था और वो सही बात थी कि वो हमारी मूवी वाला जो सक्सेस था, जो फीलिंग थी, तो उस सक्सेस की बात कर रहा हूँ मैं। और मतलब भगवान करे कि जो आपने कहा कि रिकवर करें और उसके बाद और इस तरीके से नए डायरेक्टर्स वगैरह बन पाए, वो हो जाएँ, तो इससे अच्छा तो और कुछ हो ही नहीं सकता। हम हमें वो नैरेटिव और अपनी स्टोरी टेलिंग चाहिए, तो इसके लिए you know काफ़ी आपको धन्यवाद। और वैसे तो हम पता नहीं और बहुत सारी बातें कर सकते हैं, लेकिन मैं चाह रहा था कि मूवी पे ही डिस्कशन हो।
फोकस्ड, हाँ।
All the best again, I am damn sure कि ये द वैक्सीन वार जो है वो हिट होगी।
Thank you,
और जो लोग भी देख रहे हैं जाइए, अगर आपने देखी हुई है पहले कभी भी, क्योंकि जैसा विवेक ने कहा कई सारे सिटीज़ में इन्होंने टूर किया, दिखाया, उसके बावजूद भी वापस जाइए और इस मूवी को हिट बनाएं, क्योंकि ये कहानी और आने वाली कहानियाँ लोगों को समझना और लोगों को सुनाना बहुत ज़रूरी है। तो thank you Vivek, all the best.
thank you, thank you.